दोस्तों, आप सभी का Onlytopstudy चैनल पर स्वागत है। SSC GD 13 जनवरी फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम हो चुका है। पूरा पेपर दोस्तों एनालिसिस करने वाले हैं इस वीडियो में, और कुछ बदलाव हुए हैं इस शिफ्ट में। और दोस्तों इसी प्रकार से बदलाव होते रहेंगे तो एक पैटर्न बन रहा है, वो भी मैं आपको समझाऊंगा कि अगर आपका एग्जाम अभी आगे आने वाले 10-15 दिनों में है तो आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है। 50% मिले मेरे को फर्स्ट शिफ्ट के, तो सारे के सारे देखेंगे इस वीडियो में। GK, current affair, Hindi, math, reasoning सारे सब्जेक्ट के, ठीक है। तो पूरी वीडियो को अंत तक देखना और वीडियो को कोशिश करिएगा कि अपने सभी ग्रुप में और दोस्तों को भी शेयर कर दें। चलिए, एक क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया था, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो आनंदीबेन पटेल है दोस्तों, ठीक है ना। और ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया तो इसका मतलब क्या है कि किसी और राज्य के भी राज्यपाल पूछे जा सकते हैं। मुख्यमंत्री और राज्यपाल से दोस्तों क्वेश्चंस बन रहे हैं, तो ये पढ़ के जाना है आप लोगों को। मैं इस पर वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? तो 28 जनवरी 1950 में दोस्तों सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। आ, एक क्वेश्चन था, खाना बनाना किस प्रकार का परिवर्तन है? तो देखिए Science का एक दो क्वेश्चन आता है और कुछ इस प्रकार का क्वेश्चन है, तो ये एक रासायनिक परिवर्तन है दोस्तों, याद रखिएगा। मौर्य साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो बृहद्रथ हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। और देखिए मौर्य साम्राज्य से संबंधित आ, मैं बोल सकता हूं कि अगर चार शिफ्ट है ना तो चारों शिफ्ट में दोस्तों एक एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है। देखिए मौर्य साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा की गई थी। ये एक्स्ट्रा पॉइंट है जो कि आपको याद रखना है, क्योंकि आगे आने वाली शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मेरे प्यारे दोस्तों, एशियन गेम 2018 की थीम पूछ ली गई, तो चाहते तो आप इस क्वेश्चन को छोड़ सकते थे क्योंकि 2018 का तो कौन ही पढ़ के जाएगा। तो 2018 की थीम पूछी गई थी दोस्तों। वैसे थीम क्या थी? एनर्जी ऑफ एशिया, ये आप लोग ध्यान रख सकते हैं, ठीक है ना। भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना कब हुई थी? तो 1927 में। दोस्तों एक चीज़ आप लोगों ने नोट की है, दो चीज़ें पूछी जा चुकी है। एक तो आपका सुप्रीम कोर्ट की स्थापना, एक भारतीय ओलंपिक, ओलंपिक संघ की स्थापना पूछी गई है, 1927 में हुई थी। तो देखिए स्थापना से संबंधित क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। वैसे मैंने वीडियो बना रखी है, एक और अलग से वीडियो बना दूंगा स्थापना से संबंधित भी, ठीक है। और देखिए अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आ रही है दोस्तों, प्लीज़ लाइक भी कर देना। और मैं आपको मैथ के कुछ आज क्वेश्चन बताने वाला हूँ जो एग्जैक्ट पूछे गए थे। पश्चिम बंगाल का राज्यपाल कौन है? एक बच्चे ने यह भी बताया, तो सीवी आनंद बोस हो जाएंगे इस वक्त। इनमें से कौन सा जम्मू कश्मीर का नृत्य है? तो दोस्तों ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो बच्चे ने बताया वो, वो आपका हो जाएगा दुमहाल, ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। चले, इंद्र का पर्यायवाची पूछा गया था, तो इंद्र का पर्यायवाची दोस्तों क्या हो जाएगा? सुरेंद्र, देवराज, और आपका हो जाएगा सुरपति, ये आपको याद रखना है। आकाश का विलोम पूछा गया था, तो आकाश का विलोम शब्द क्या हो जाएगा दोस्तों? पाताल हो जाएगा। सेकंड पंचवर्षीय योजना किसने दी थी? तो दोस्तों देखिए सेकंड पंचवर्षीय जो योजना है वो पीसी महालनोबिस जी ने दी थी, तो ये आपको याद रखना है। ये देखिए पंचवर्षीय योजना से संबंधित हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो पंचवर्षीय योजना पर एक वीडियो मैं बना चुका हूँ, दोबारा से बना दूंगा SSC GD स्पेशल, जिस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं उसमें सारे कवर करा दूंगा, ठीक है। भारतीय संविधान में 1950 के बाद क्या शामिल किया गया था? देखिए बच्चों ने बताया कि ऑप्शन में था कि फंडामेंटल राइट्स, फंडामेंटल ड्यूटीज़ यानी कि मौलिक कर्तव्य, तो मौलिक कर्तव्य दोस्तों हमारे संविधान में बाद में शामिल हुए थे, ठीक है ना। यानी कि जो हमारा मूल संविधान है उसमें मौलिक कर्तव्य नहीं थे, फंडामेंटल ड्यूटीज़ नहीं थी, ये बाद में शामिल हुई थी, तो यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई। चलिए, और देखिए मैं आपको बता दूं दोस्तों 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की एक PDF है हमारी, जिसमें से दोस्तों 80 टू 90 मतलब 90 परसेंट पेपर मैं बोल सकता हूं कि पूरा आ रहा है। 80 परसेंट पेपर 100 परसेंट इस PDF से आ रहा है, क्योंकि इसमें मैंने आपको History, Geography, Polity, Economics और Current Affair, Physics, Chemistry, Biology के भी 2000 क्वेश्चन है, वैसे आप उनको छोड़ सकते हैं इस टाइम पे क्योंकि टाइम कम है, और Computer के भी क्वेश्चन है। स्टेटिक GK के 1000 क्वेश्चन अलग से, जिसमें से बहुत सारे क्वेश्चन दोस्तों डायरेक्टली अभी तक पूछे जा चुके हैं, जो बच्चों ने खुद स्क्रीनशॉट भेजा है कि सर इस PDF से ये क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। तो देखिए इस PDF को आप परचेज कर सकते हैं मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, हमारी वेबसाइट पर भी मिल जाएगा, और आप हमें व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके भी इसका लिंक ले सकते हैं। अगर आप टॉपिक वाइज सब कुछ कवर करना चाहते हैं तो मैंने प्लेलिस्ट का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। अगर आप इस PDF को नहीं परचेज करना चाहते हैं तो 180 वीडियो है दोस्तों हमारी, है ना, उन वीडियोस को देख लेना, प्लेलिस्ट का लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। दोस्तों एक क्वेश्चन था कि जम्मू कश्मीर का प्रमुख त्यौहार कौन सा है, तो एक त्यौहार भी पूछा जा, त्यौहार से क्वेश्चन बन रहे हैं और जम्मू कश्मीर का ही त्यौहार पूछा गया था दोस्तों, हेमिस फेस्टिवल हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। भारतीय संविधान कब अंगीकृत किया गया था? संविधान से संबंधित हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन है, आर्टिकल से संबंधित दो क्वेश्चन पूछे गए थे, है ना। तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच युद्ध कब हुआ था? देखिए पहले पूछा गया कि पानीपत का प्रथम युद्ध, पानीपत का द्वितीय युद्ध, पानीपत का तृतीय युद्ध। अब ऐसे तो नहीं पूछा जा रहा है, अब उल्टा कर दिया क्वेश्चन को। बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच युद्ध कब हुआ था? तो 1526 में, यानी कि ये प्रथम युद्ध ही है पानी का, पानीपत का। तो पानीपत का प्रथम युद्ध से संबंधित क्वेश्चन आपके अभी भी पूछे जा रहे हैं, बस आपका पैटर्न घुमा दिया थोड़ा सा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, बस्तर विद्रोह कब हुआ था? तो 1859 में यह भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया था मेरे प्यारे दोस्तों।
एक क्वेश्चन था टोक्यो ओलंपिक से संबंधित प्रश्न था, बच्चे को नहीं पता तो आप टोक्यो ओलंपिक से संबंधित भी क्वेश्चन पढ़ के जाएगा। फीफा से संबंधित प्रश्न था जो बच्चे को नहीं पता था, ये भी आपको पढ़ के जाना है। अनुच्छेद से दो प्रश्न थे। युद्ध अभ्यास से संबंधित भी एक प्रश्न पूछा गया था, यानी कि दो सेनाओं के बीच में कोई युद्ध अभ्यास था जो बच्चे को याद नहीं था, तो ये भी यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ये भी आपका याद रखना है। दोस्तों औसत से संबंधित एक प्रश्न पूछा गया था, है ना, और एक ये था औसत से संबंधित प्रश्न, मैं आपको बता देता हूँ। पाँच लड़कों का अनुपात पैंतीस है, एक सैंतालीस किलो का नया लड़का ग्रुप में शामिल हुआ तो नया अनुपात क्या होगा, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। बहुत ईजी है, जिन्होंने मैथ पढ़ रखे हैं दोस्तों बेसिक वाली, तो वही कर लेंगे इसको आराम से। राष्ट्रपति के अधिकार से संबंधित भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो एक प्रश्न आपका राष्ट्रपति के अधिकार से संबंधित पूछा गया था। अगला क्वेश्चन एक बन रहा था दोस्तों, बेलन का आयतन पूछा गया था। सिंप्लीफिकेशन में बोर्डमास का एक सिंपल सा क्वेश्चन था, बोर्डमास का रूल उसमें अप्लाई करना था और आपका क्वेश्चन बन जाना था। एच सी एफ एल सी एम से एक क्वेश्चन था, प्रॉफिट एंड लॉस से भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ठीक है, ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं दोस्तों कि आप उन चैप्टर को ज़्यादा ध्यान में रखें जहां से क्वेश्चंस बन रहे हैं। मैथ्स के दोस्तों चक्रवृद्धि ब्याज के दोनों क्वेश्चन आज लेकर आया हूं, बहुत मुश्किल से क्वेश्चन मिले हैं, क्योंकि देखिए चक्रवृद्धि ब्याज के दो क्वेश्चन फिक्स हैं, हर एक शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं, तो बच्चों को पता भी तो होना चाहिए ना किस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो एक बार इन दोनों क्वेश्चंस को देख लेते हैं। कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से 10 वर्षों में दुगनी हो जाती है तो चौंसठ गुना होने में कितना समय लगेगा, इस पर मैं आपको आज एक वीडियो जरूर प्रोवाइड कराऊंगा चक्रवृद्धि ब्याज पर, और उस वीडियो को देखना दोस्तों, सबसे आसान ट्रिक बताऊंगा इस प्रकार के क्वेश्चंस करने की। ठीक है, अभी आप सिर्फ क्वेश्चन देख लीजिए। एक क्वेश्चन था कि किसी संख्या का चक्रवृद्धि ब्याज दो वर्ष में एक है तो वह राशि कितनी होगी अगर ब्याज पाँच प्रतिशत की दर से लगाया जाए। एक क्वेश्चन ये पूछा गया था, परसेंटेज का एक क्वेश्चन था मेरे प्यारे दोस्तों, ये भी आप लोग नोट करते चलिएगा। एक क्वेश्चन आपका था कि एक फल विक्रेता चौंतीस रुपए में खरीदकर चौरासी रुपए में फल बेच, बेच देता है, उसे 45 प्रतिशत लाभ कमाने आ, कमाने के लिए कितने में बेचना होगा। ये एक क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया था, एग्जैक्ट क्वेश्चन है, बिल्कुल अमाउंट भी दोस्तों सेम है, आ, क्योंकि एक बच्चा दोस्तों हमारे पास का ही है जिसने क्वेश्चन हमें लिख कर भेजा है, ठीक है ना, जो क्वेश्चन पूछे गए हैं। अच्छा, रीजनिंग के किस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं एक बार ये भी देख लेते हैं। सीरीज के दोस्तों दो क्वेश्चन आ रहे हैं, एक सिंपल वाला और एक स्क्वायर वाला पूछा गया था। काउंटिंग फिगर से दो क्वेश्चन है और सिटिंग हो गए। सिटिंग अरेंजमेंट से दोस्तों दो क्वेश्चन है। बच्चे ने बताया सिटिंग अरेंजमेंट के थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन था जिसमें टाइम टेकिंग था, मतलब अगर आप पढ़ के जाएंगे हो जाएगा, प्रैक्टिस करके जाना बस, मतलब कम से कम भी 10-15 क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिए, फटाफट करने की कोशिश करिए, और टाइम बहुत ज़्यादा लग रहा है तो छोड़ दीजिए, क्योंकि उसने बताया कि सर, सबसे ज़्यादा सिटिंग अरेंजमेंट में टाइम लगा है। एक छः लोगों का सिटिंग अरेंजमेंट करना था और एक आठ लोगों का बैठने के लिए मतलब सिटिंग अरेंजमेंट करना था। तो ये वाली चीज़ भी आपसे पूछी जा रही है, ध्यान रखिएगा। कोडिंग डिकोडिंग के दो क्वेश्चन थे दोस्तों, डाइस का एक क्वेश्चन था, मिरर इमेज का भी एक क्वेश्चन पूछा गया था, ब्लड रिलेशन के दो क्वेश्चन थे मेरे प्यारे दोस्तों, ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। क्लॉक और कैलेंडर से एक भी क्वेश्चन अभी तक की शिफ्ट में नहीं आया, अभी तक की दोस्तों किसी भी शिफ्ट में नहीं पूछा गया, तो ये ध्यान रखने वाली बात है। क्लॉक और कैलेंडर में एक भी मिनट खर्च मत करके जाना, क्योंकि क्वेश्चन बनेगा ही नहीं तो आप उसमें टाइम क्यों वेस्ट करेंगे। कथन निष्कर्ष का एक क्वेश्चन था, एनालॉगी का एक क्वेश्चन था, इनइक्वालिटी से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन और है दोस्तों मैथ्स का, इसको भी देख लेते हैं। एक व्यक्ति साढ़े बारह प्रतिशत हानि पर किसी वस्तु को बेच रहा है, ध्यान समझिएगा, 91.80 अधिक में आ, बेचता है तो 6% लाभ हो जाता है, वस्तु का क्रय मूल्य निकालना था, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आ, या इन दोनों का डिफरेंस इसके इक्वल रख के इसको इजीली कर सकते हैं। इस पर भी मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा, चिंता मत करना, ठीक है। अगर मैं कल का पैटर्न देखूं तो दोस्तों चार पांच क्वेश्चन देखते हैं। मैरी कॉम किस राज्य से आ, है? मणिपुर से, ये क्वेश्चन था। कोली नृत्य किस राज्य का? महाराष्ट्र का। गारो पर्वत किस राज्य का? मेघालय का। मेघालय में सबसे ज़्यादा बारिश कहाँ पर होती है? मासिन राम, ये आपसे क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो ये था हमारा पूरा एनालिसिस। अगर ओवरऑल की बात करें दोस्तों, पेपर बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं बोल सकते हैं, ईजी टू मॉडरेट पेपर है। हिंदी बिल्कुल ईजी है, अगर कोई पढ़ के भी नहीं जाएगा तब भी बेसिक बेसिक आप आंसर मार सकते हैं, है ना। अगर बात करें दोस्तों थोड़ा सा डिफिकल्ट लेवल की, वो रीजनिंग में बच्चे बता रहे हैं कि टाइम टेकिंग है, डिफिकल्ट नहीं है, टाइम टेकिंग है। हो तो जा रहे हैं क्वेश्चंस, बट जिन्होंने प्रैक्टिस की है उनके लिए टाइम टेकिंग भी नहीं होगा। तो इन चीज़ों पर ध्यान रखना है दोस्तों। बाकी GK का कोई क्वेश्चन ऐसा है ही नहीं जो हमने ना पढ़ाया हो और एग्जाम में आ गया हो। अगर आप लोगों ने ONLYTOPSTUDY चैनल को फॉलो किया है अच्छे से, दिल से, मन से, तो कोई क्वेश्चन आप गलत करके नहीं आएंगे, क्योंकि मैंने हर टॉपिक पर आपको वीडियो प्रोवाइड करा रखा है। आप लोग एक बार सर्च कर लेना यूट्यूब पर ONLYTOPSTUDY और कोई भी टॉपिक ऐड कर देना, आपको उस पर वीडियो मिल जाएगी, कम से कम दो दो वीडियो मिल जाएगी। तो आराम से पढ़ के जाइए। 180 वीडियो का मैंने जो प्लेलिस्ट बनाया है उसको देख के जाइए, आराम से पेपर कर लेंगे, चिंता करने की कोई बात नहीं है। और हमारी 6000 के क्वेश्चन आंसर्स वाली जो ये PDF है दोस्तों, ये जिंदाबाद है, इसको भी पढ़ के जाएंगे तो आपका 90% पेपर बिल्कुल इसमें से फंस जाएगा, ठीक है। वन फिफ्टी रुपीज़ की है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और वेबसाइट पर मिल जाएगा, हमें व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे भी आपको नंबर, इसका लिंक मिल जाएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ में। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thank you so much, bye bye and take care.